चीन ने लगभग दो महीने पहले परमाणू हतियार ले जाने में सक्षम अत्याधुनिक हाईपरसॉनिक मिसाइल का परिक्षन किया है जिससे अमेरिकी खुफिया तंत्र सक्ते में आ गया है ये दावा अंतराश्ची अकबार फाइनेंशल टाइम्स ने अपनी ताजा रिपोर्ट में किया है अकबार ने पाँच अलग-अलग अनाम सूत्रों के आधार पर ये खबर दी हाला कि चीन ने आधिकारिक तौर पर इस खबर का खंडन किया है चीन ने दावा किया है कि ये परिक्षन एक मिसाइल का नहीं बलकि स्पेस क्राफ्ट का था हाला कि चीन के खंडन के बावजूद इस खबर ने दुनिया भर में हलचल मचा दी है अमेरिका, रूस और चीन एक लंबे समय से हाइपरसॉनिक हतियार बनाने की कोशिश कर रहे हैं आए समझते हैं आखिर क्या होती हैं हाइपरसॉनिक मिसाइले हाइपरसोनिक मिसाइल से आशे उन मिसाइलों से हैं जो आवास की गती से पांच गुना तेज रफतार से उड़ते हुए अपने लक्ष की ओर बढ़ती हैं लेकिन हाइपरसोनिक हतियारों को उनका विशेश दर्जा उनकी स्पीड से नहीं मिलता सेंटर फॉर एयर पावर स्टडीज से जुड़ी परमानू हतियारों की विशेशग्य मनप्रीत सेठी बताती हैं कि हाइपरसोनिक एक काफी पुरानी तकनीक है बैलिस्टिक मिसाइलें भी ध्वनी की गती से तेज चलती है रक्षा छेतर से जुड़े विशेशग्य राहुल बेदी इस मिसाइल की मारक शमता को समझाते हुए कहते हैं कि हाइपरसोनिक मिसाइल पिछले 30-35 सालों की सबसे आधुनिक मिसाइल तकनीक है इसके तहत पहले एक वीकल मिसाइल को अंतरिक्ष में लेकर जाता है इसके बाद मिसाइल इतनी तेजी से लक्ष की और बढ़ती है कि एंटी मिसाइल सिस्टम इन्हें ट्रैक करके नस्ट नहीं कर पाते मनप्रीत से ठी बताती हैं कि बैलिस्टिक मिसाइल भी हाइपरसोनिक गती से चलती है लेकिन जब उसे एक जगह से लाँच किया जाता है तो पता चल जाता है कि वह कहां गिरेगी ऐसे में इन मिसाइलों को ट्रैक करना आसान होता है इसके साथ ही लाँचिंग के बाद इन मिसाइलों की दिशा में परिवर्तन नहीं किया जा सकता लेकिन हाइपरसोनिक मिसाइल के साथ लाँचिंग के बाद दिशा परिवर्तन संभव है ये मिसाइल वायो मंडल में हाइपरसोनिक स्पीड से गलाइड करती हैं और अपने लक्ष की ओर बढ़ती हैं चुकि ये बैलिस्टिक मिसाइलों की तरह आर्क और प्रोजेक्टाइल नहीं बनाती हैं इस वजह से इनके लक्ष का पता लगाना काफी मुश्किल होता है ऐसे में ये एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम की पकड़ में नहीं आ पाती हैं आसान शब्दों में कहें तो अगर कोई मुल्क हाइपरसॉनिक मिसाइल लाँच करता है तो उसे एंटी डिफेंस मिसाइल सिस्टम की मदद से रोकना लगभग नामुम्किन होगा क्या हाइपरसॉनिक मिसाइलें दुनिया के लिए खत्रे की घंटी हैं इस सवाल के जवाब में मनप्रीत सेठी कहती हैं कि हाइपरसॉनिक मिसाइल परमानू बम के साथ साथ परंपरागत बम लाँच करने की शमता भी देती है लेकिन आपने क्या लाँच किया है ये सिर्फ आपको पता होगा और क्राइसिस के दौर में व्यक्ति बुरे परिणाम की भी अपिक्षा करता है ऐसे में अगर दो देशों के बीच तानातनी बेहत गंभी रिस्तर पर है सेनाएं ट्रिगर मोड पर रेडी हैं और एक मुल्क हाइपरसॉनिक मिसाइल लाँच कर देता है तो ब्रहम पूर्ण स्थिती में परमानु शक्ती संपन राष्ट्र हाइपरसॉनिक मिसाइल को परमानु बम से लैस मान कर अपनी ओर से परमानु बम लॉंच कर सकते हैं जिससे आखिरकार दोनों मुलकों की ओर से ना चाहते हुए भी परमानु युद्ध होने की आशंका बढ़ जाती है